नमस्कार, आप देख रहे हैं स्वतंत्र खबर, जन की आवाज सच्चाई के साथ। नमस्कार, मैं तहसील सतपुली के अंतर्गत सतपुली रिठाखाल रोड पर इस वक्त मौजूद हूँ और जैसे कि पहाड़ों में निरंतर आप देख रहे होंगे कि भूमाफिया सक्रिय ज़रूर हैं। सोलर प्लांट को लेकर के ये जो सोलर प्लांट मेरे पीछे आप देख रहे हैं, ये पहले से ही विवादित सोल, सोलर प्लांट है। इसके बारे में ग्रामीणों द्वारा कई बार कहा गया कि इनकी ज़मीनों को कब्जा किया गया है, लेकिन ज़मीनों का कब्जा जो है वो तहसील सतपुली में कई बार एसडीएम कोर्ट में इनका केस भी चल रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी इस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। यहीं कई संख्या में यहाँ पर अवैध रूप से पेड़ों का कटान भी हुआ था, लेकिन उस पर एसडीएम कोर्ट में अभी तक किसी प्रकार की सज़ा इस भू माफिया को बोलेंगे या फिर जो यहाँ पर सोलर पैनल का जो उद्योगपति है उसको अभी तक कोई भी सज़ा नहीं मिली है। वहीं अगर बात की जाए उत्तराखंड में लगातार चल रहे हाईकोर्ट का हवाला दे करके अतिक्रमण अभियान की, जो कि हाईकोर्ट में हवाला दे के देते हुए कि हाईकोर्ट का फैसला है, जबकि इसके संबंध में मैं आपको थोड़ा बता दूं कि इससे पहले भी सरकार द्वारा पाँचवें महीने में, मतलब मई के महीने में यहाँ तक नोटिस दिए गए हैं। लेकिन चलिए छोड़िए, लेकिन आप बात करते हैं कि अतिक्रमण हटाने की हाईकोर्ट का हवाला है, हाईकोर्ट के हवाले के कारण यहाँ पर अतिक्रमण हो रहा है और अतिक्रमण को हटाने की बात की जाती है तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा सबसे पहले पीछे की तरफ ये देखिए, यहाँ पर पूरा मलबा जो है, ये सारा मलबा सोलर प्लांट का मलबा है जो कि उनके यहाँ से आता है और रोड तक कब्जा हो चुका है पूरे तरीके से। लेकिन इस अतिक्रमण को हटाने की बात सरकार नहीं करती है। वहीं आपको दिखा दें, ये जो पूरी बैरिकेटिंग की गई है, टीन सेट तमाम जो प्रशासन है वो बोलता है कि पहले चरण में हम अस्थायी चीज़ों को हटाएंगे जैसे कि टीन सेट, लेकिन ये टीन सेट आप देख रहे होंगे पूरा टीन सेट यहाँ पर रोड के ऊपर लगा है और रोड के ऊपर लगा हुआ क्या ये अतिक्रमण नहीं है? किसी भी प्रकार से यहाँ पर कोई नोटिस यहाँ आज तक नहीं मिला है। आप देखते रहेंगे मेरे साथ, चलेंगे आगे। अगर मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरह की रोड है और क्या बातें की जाती हैं उत्तराखंड सरकार द्वारा कि रोड हम अतिक्रमण इसलिए हटा रहे हैं ताकि दो गाड़ियां आसानी से पास हो सके। लेकिन अब हम बात करेंगे यहाँ पर इस रोड की अगर मैं बात करूं, यहाँ पर जो आप चौड़ाई देख रहे हैं, कितनी चौड़ाई लगभग लगती है आपको? शायद अगर दूसरी गाड़ी यहाँ पर आएगी तो बिल्कुल नहीं। और ये पूरा एरिया आप देख सकते हैं यहाँ पर, और ये कितना नज़दीक है, क्या ये अतिक्रमण नहीं है? क्या ये सड़क के नज़दीक नहीं है? और यहाँ पर तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो कि हो सकता है अगर इस पर जांच हो तो हो सकता है कि कई कैसरीन भूमि यहाँ पर निकल कर आ सकती है, सरकारी भूमि यहाँ पर निकल कर आ सकती है। लेकिन जांच का विषय है, लेकिन प्रशासन क्यों जांच करे आखिर? आखिर इनके द्वारा किसी न किसी प्रकार से मैनेज जरूर किया गया होगा प्रशासन को, कहीं ना कहीं शासन प्रशासन तक इनकी मिलीभगत जरूर होगी ताकि इन पर जांच ना हो, और अगर जांच होती है तो उसके बाद सारी चीज़ें खुलकर आएंगी। लेकिन जांच नहीं होगी क्योंकि इसमें कई लोग संलिप्त जरूर होंगे, हो सकता है कुछ नेता नेता भी इसमें संलिप्त हों, लेकिन ये सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं दिखाई जाती हैं। आप देख रहे होंगे कि पूरा किस तरह कितना नज़दीक यहाँ पर है। और पूरी बात करेंगे कि पूरी रोड पर अगर मैं बात करूँ, थोड़ा सा आगे भी जाऊँ, आपको दिखा दूँ कि किस तरह से यहाँ पर अतिक्रमण चल रहा है। और अतिक्रमण हटाने का अभियान केवल गरीबों के लिए क्यों? आप देख रहे होंगे कि तमाम लोग अपने आप डर के मारे स्वयं ही अपने अतिक्रमण को हटा रहे हैं, अपने मकानों को, अपनी दुकानों को तोड़ रहे हैं। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि साफ तौर से दिख रहा है, ये मलबा भी मैं दिखाना चाहूँगा कि ये मलबा आप देख रहे होंगे, ये देखिए ये मलबा कब से गिरा है। पीडब्ल्यूडी प्रशासन इस मलबे को नहीं हटाती है, बल्कि लोगों के घर जरूर तोड़ती है। ये देखिए कितनी दूरी है, आपको ये पूरा मैं दिखा दूं कि कितनी दूरी आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर महज केवल एक गाड़ी निकल सकती है, उसके बाद अगर दूसरी गाड़ी आए तो उसमें किसी भी प्रकार का इस दूसरी गाड़ी को जाने के लिए नहीं है। लेकिन फिर भी प्रशासन गरीब लोगों को जरूर डराती है, लेकिन इस तरह के जो भू माफिया हैं जो लगातार सक्रिय हैं, उनके ऊपर आखिर सरकार की तलवार कब चलेगी और कब ये अतिक्रमण हटेगा। मनीष कुकसाल, स्वतंत्र, तहसील सतपुली से।
अपने क्षेत्र की खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं। सबसे पहले खबर को पाने के लिए।